प्रणिपात दोस्तों, मैं ऋषभ Khantal आप सभी का स्वागत करता हूं basicwithKhantal में। आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम बात करेंगे एक ऐसी शख्सियत की जिसने अपने आइडिया और अपनी मेहनत के बलबूते पर भारत की पहली सेल्फ मेड फीमेल बिलियनियर का टैग प्राप्त किया। जी हाँ, आज हम बात करेंगे Falguni Nayar के बारे में। Falguni Nayar जी ने 2012 में एक ब्यूटी स्टार्टअप nykaa की शुरुआत की। nykaa एक ऐसा ऑनलाइन स्टोर है जहां पर हेल्थ और ब्यूटी से रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो सारे ऑनलाइन मिलते हैं। जब 2012 वर्ष में उन्होंने इस स्टार्टअप की शुरुआत की तब आपको पता ही होगा कि इंटरनेट उस समय आम नहीं था। 2015 के बाद जब जियो क्रांति आई तब भारत में एकदम से इंटरनेट के यूजर्स बढ़े और उसी इंटरनेट के यूजर्स बढ़ने से भारत के जितने भी ऑनलाइन स्टार्टअप थे वो सारे बढ़े। तो उसी में एक स्टार्टअप शुमार था nykaa, जिसने हाल ही में स्टॉक मार्केट में एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की क्योंकि उसके ipo ने 1 लाख करोड़ रुपए का निवेश प्राप्त किया। तो दोस्तों, इस वीडियो में ऐसे बहुत सारे टेक्निकल और बेसिक टर्म्स आएंगे, जैसे एक मिलियन डॉलर और मिलियन डॉलर में क्या डिफरेंस होता है, ipo क्या होता है, stock market kya hota hai, एंटरप्रेन्योर क्या होता है, स्टार्टअप क्या होता है। तो ऐसी जितनी भी टेक्निकल और बेसिक छोटी-छोटी चीजें आएंगी हम उसको वीडियो के बीच में ही डिस्कस करते जाएंगे। तो जब वीडियो अंत होगा तो आप पाएंगे कि ये जितनी भी चीजें मैंने अभी बताई वो सारी आप सीख चुके होंगे। तो शुरू करते हैं Falguni Nayar जी की स्टोरी से। Falguni Nayar जी का जन्म वो मुंबई में हुआ था। हालांकि वो गुजरात फैमिली, गुजराती फैमिली से थी, लेकिन उनकी शिक्षा दीक्षा बंबई से हुई। MBA finance IIM Ahmedabad करने के बाद उन्होंने कोटक महिंद्रा बैंक को ज्वाइन किया। उनके पति का तबादला जब लंदन में हुआ तो Falguni नायक, नायर जी ने सोचा कि क्यों ना मैं भी लंदन ही शिफ्ट हो जाती हूँ। तो उन्होंने कोटक महिंद्रा बैंक को छोड़ने का डिसीजन लिया। लेकिन कोटक महिंद्रा बैंक के ओनर udaykotak जी ने उनसे निवेदन किया कि आप लंदन जाना चाहती हैं, ठीक है, लेकिन आप कोटक महिंद्रा का ऑफिस वहां मैं आपको सेट, सेट करके देता हूं, तो आप उसको वहां बढ़ाइए। तो फाल्गुनी जी ने कहा ठीक है। तो ऐसे शुरुआत हुई कोटक महिंद्रा बैंक के लंदन ऑफिस की। फिर Falguni Nayar जी के हस्बैंड का ट्रांसफर न्यूयॉर्क हुआ, तो उन्होंने कोटक महिंद्रा को न्यूयॉर्क में स्टेब्लिश किया। तो इस तरीके से आप देखिए कि कोटक महिंद्रा जो आज एक इतना ग्लोबल बैंक है, उसमें बहुत बड़ा श्रेय जाता है Falguni Nayar जी का। फिर जब वो भारत वापस आई तो कोटक महिंद्रा के कोटक, अ, अ, इन्वेस्टमेंट बैंक की मैनेजिंग डायरेक्टर बन के वापस आई। लेकिन दोस्तों, वो कहते हैं ना कि नदी पे बांध तो बना सकते हैं लेकिन नदी का पानी नहीं रोक सकते। तो जो एक अपनी खुद की पहचान और अपने खुद के आइडिया पे जो एक, अ, सोच थी कुल, अ, Falguni Nayar जी की, वो हमेशा से थी। तो उनके मन में एक आइडिया था कि वो भी एक छोटे, अ, कस्बे से बिलोंग करती थी, तो वो देखती थी कि किसी भी ब्यूटी और स्किन केयर प्रोडक्ट के लिए उन्हें शहर जाना पड़ता था।
और आ, मतलब उस टाइम तो ऐसा था कि लोगों को उतनी अवेयरनेस नहीं थी कि किस स्किन टोन के साथ कौन सा प्रोडक्ट जाता है। तो उन्होंने इस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया और उन्होंने एक ऐसे प्लेटफॉर्म की खोज की जिसमें सारे सस्ते से लेके महंगे सारे ब्यूटी ब्रांड्स को एक ही जगह पे लाया जाए, ताकि भारत के किसी भी शहर में कोई भी लड़की हो उसको इस चीज का प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। तो ऐसे जन्म हुआ nykaa का। अब आप देखेंगे जो nykaa जो शब्द है वो खुद एक संस्कृत शब्द नायिका से बना है, जिसका मतलब होता है हीरोइन। तो कहीं ना कहीं फाल्गुनी जी ने ये सपना देखा था कि भारत की हर महिला को वो हीरोइन बना के छोड़ेंगे। तो आपने देखा होगा कि हर मोबाइल में, हर लड़की के मोबाइल में nykaa का ऐप आपको मिल जाएगा। और सिर्फ लड़कियों तक ही नहीं, जैसे जैसे nykaa ग्रो करता गया तो इसमें जितनी भी पुरुषों से रिलेटेड भी जो ब्यूटी चीजें हैं वो भी इसमें ऐड हुई। तो दोस्तों देखा आपने कि कैसे एक आइडिया को उन्होंने एक रियलिटी में कन्वर्ट किया। अब nykaa की इतनी बड़ी स्टोरी इसलिए बनी क्योंकि स्टॉक मार्केट में जो nykaa का ipo लॉन्च हुआ वो एक बहुत ही अच्छे रिस्पॉन्स के साथ प्राप्त हुआ। तो अब समझते हैं कि ये ipo stock market kya hota hai. तो दोस्तों आपने देखा होगा कि आप किसी भी मॉल में जाते हैं तो आपको वहां पे कई कई तरह की दुकानें दिखती है, जैसे कि किराने की दुकान, सब्जी की दुकान और भी कई तरीके की। तो स्टॉक मार्केट एक ऐसा मार्केट है जहां पे सारी प्राइवेट और सरकारी कंपनियां होती हैं। अब शेयर क्या होता है? शेयर होता है किसी भी चीज का भाग। तो एक कंपनी जब अलग-अलग भाग में बट जाती है तो निवेशक उसे खरीदते हैं, जिसे कहते हैं कि शेयर खरीदना। तो कंपनी को जिस तरीके से नुकसान या मुनाफा होता है उसी तरह से वो जो डिविडेंड होता है वो अपने निवेशकों को कंपनी वापस देती है। तो ipo एक टूल है जिसको कहते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। तो कंपनी क्या होती है कि अपने विजन और अपने आइडिया को बताती है कि आगे चल के उसके आगे क्या प्रोजेक्ट्स हैं और उसके क्या आइडियाज हैं। तो अगर निवेशकों को लगता है कि वो चीज आगे चल के चल सकती है तो वो उसमें पैसा निवेश करते हैं। तो जब nykaa ने अपना ipo लॉन्च किया तो निवेशकों ने बहुत इंटरेस्ट और बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिया। तो इस तरीके से nykaa की जो वैल्यू है वो हुई 13 बिलियन डॉलर और जो falguni nayar जी की पर्सनल नेटवर्थ है वो बनी 6.5 बिलियन डॉलर। अब आप लोग सोच रहे हो कि 13 बिलियन डॉलर ये कितना होता है, इसमें कितने जीरोस होते हैं, तो हम ये भी चीज की बात करेंगे। <clears throat> एक मिलियन जो होता है उसमें 10 लाख होते हैं और एक डॉलर में लगभग 75 रुपए होते हैं। तो एक मिलियन यानी 10 लाख गुणा 75 यानी 7.5 करोड़ रुपए। तो एक मिलियन डॉलर में होते हैं 7.5 करोड़ रुपए। अब एक बिलियन डॉलर की बात करते हैं, एक बिलियन में 1000 मिलियन होते हैं और एक बिलियन डॉलर में 1000 मिलियन डॉलर। तो एक मिलियन डॉलर में 7.5 करोड़ यानी 1000 में 7500 करोड़। तो एक बिलियन डॉलर की वैल्यू होती है 7500 करोड़।
अब आप देखिए कि nykaa की जो वैल्यू है वो है तेरह बिलियन डॉलर यानी एक लाख करोड़ रुपए, और जो falguni nayar जी की पर्सनल नेटवर्थ है वो है 6.5 बिलियन डॉलर यानी 6.5 इंटू पिचहत्तर सौ करोड़ यानी पचास हजार करोड़ रुपए। तो दोस्तों देखा आपने कि एक आइडिया और कंसिस्टेंट हार्डवर्क और अपने में जो भरोसा होता है वो आपको कहां से कहां ले जा सकता है। 2012 में जब nykaa शुरू हुआ था तब इंटरनेट एकदम आम चीज नहीं थी। दो सौ अड़तालीस रुपए का एक जीबी डेटा मिलता था और nykaa तो पूरा ही ऑनलाइन बेस्ड था। तो आप सोचिए कि कितना कठिन परिश्रम रहा होगा falguni nayar जी, उनके पति और पूरी nykaa टीम का कि उन्होंने उस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया और एक स्टार्टअप लॉन्च किया। तो अब दोस्तों बात करते हैं स्टार्टअप के बारे में। स्टार्टअप कोई भी एक नया आइडिया जो कि समाज में किसी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करता है और उसका सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है। और जो लोग स्टार्टअप खोलते हैं या जो लोग भी इस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन देते हैं उनको एंटरप्रेन्योर्स यानी उद्यमी कहते हैं। तो ये बात हुई स्टार्टअप्स की। तो इस तरीके से आपने देखा कि कैसे share market, ipo, million dollar, billion dollar और इन सब चीजों के बारे में हम एक कहानी के माध्यम से हम सीख पाए। विश्व भर में ये कहानी इसलिए चर्चा का विषय बनी क्योंकि जिन परिस्थितियों में falguni nayar जी ने ये कंपनी स्टार्ट की थी, क्योंकि वो उस टाइम बहुत अच्छे बैंक में बहुत अच्छी नौकरी पर थी, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकली और जो उनका एक आइडिया था उसको उन्होंने रियलिटी में कन्वर्ट किया। तो दोस्तों ये थी कहानी falguni nayar जी की। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक बटन पर क्लिक कीजिए, कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप ऐसी कौन सी वीडियो और देखना चाहते हैं आगे। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं ताकि आगे आने वाली वीडियो की आपको अपडेट मिलते रहे। और मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, only on basicwithKhantal. Till then, happy learning.